एकदा बाबारावांचा मुलगा फार आजारी पडला। एक दफा बाबा राव का लड़का बहुत बीमार पड़ गया। बच्चों, एकदा यानी एक दफा और आजारी यानी बीमार। तेव्हा बाबा राव गावाला गेले होते। तब बाबा राव गांव गए हुए थे। जब बाबा राव का लड़का बीमार पड़ा तो वो घर पर नहीं थे, दूसरे गांव गए हुए थे। त्या गावात मोठा दवाखाना नसल्याने, उस गांव में बड़ा दवाखाना ना होने की वजह से मुलाला तातडीने शेजारच्या गावी दवाखान्यात नेणे गरजेचे होते। बच्चे को फौरन करीब के गांव के दवाखाने में ले जाना जरूरी था। बच्चों, तातडीने यानी फौरन, शेजार यानी करीब और नेणे यानी ले जाना। मुलाची आई नेणार कशी, लड़के की माँ उसे कैसे ले जाए। त्यातच जोरदार पावसाला सुरुवात झाली। इतने में जोर की बारिश शुरू हो गई। बाबा रावांचा स्वभाव माहीत असल्यामुळे कुणीही मदतीला आले नाही। बाबा राव का स्वभाव यानी मिजाज मालूम होने की वजह से कोई भी मदद के लिए नहीं आया। भाऊरावांना जेव्हा ही गोष्ट समजली, भाऊराव को जब ये बात मालूम पड़ी, तेव्हा ते पावसात ही बैलगाड़ी घेऊन मदतीला आले। तब वो बारिश में भी बैलगाड़ी लेकर मदद के लिए हाजिर हो गए। मुलाला तातडीने त्यांनी शहरात नेले। बच्चे को फौरन वो शहर ले गए। शहरातल्या डॉक्टरांनी मुलावर तातडीने उपचार केले। शहर के डॉक्टरों ने फौरन बच्चे का इलाज किया। बच्चों, उपचार यानी इलाज। ते म्हणाले, उन्होंने कहा यानी डॉक्टरों ने कहा, जर या मुलाला दवाखान्यात आणायला थोडा उशीर झाला असता, अगर इस बच्चे को दवाखाने में लाने में थोड़ी भी देर हुई होती, बच्चों उशीर यानी देर, तर हा मुलगा काही वाचला नसता, तब ये बच्चा नहीं बचा होता। अगर इस बच्चे को दवाखाने में लाने में थोड़ी भी देर हुई होती तो ये बच्चा नहीं बचा होता।
हे ऐकून मुलाच्या आईला मोठा धक्का बसला। ये सुनकर बच्चे की माँ को बड़ा सदमा पहुंचा। बच्चों, धक्का यानी सदमा। तिने भाऊरावांचे आभार मानले। उसने भाऊराव का एहसान माना और शुक्रिया अदा किया। गावाहून परत आल्यानंतर, गांव से वापस आने पर जेव्हा बाबा रावांना ही घटना समजली, गांव से वापस आने पर जब बाबा राव को इस वाकये की खबर हुई तेव्हा ते हादरले। तब वो खौफ से कांप गए, लरस गए। बच्चों, हादरले यानी कांप गए। ज्याच्याशी मी वाईट वागलो, जिससे मैंने बुरा बर्ताव किया, त्यांनीच आपल्या मुलाचे प्राण वाचवले। उसी ने मेरे लड़के की जान बचाई। बच्चों, प्राण यानी जान। ही गोष्ट त्याच्या मनाला लागून गेली। ये बात बाबा राव के मन को लग गई। भाऊरावांच्या घरी जाऊन त्यांचे आभार मानले। भाऊराव के घर जाकर उनका शुक्रिया अदा किया आणि हात जोडून म्हणाले, और हाथ जोड़कर कहा, मी तुमच्याशी फार वाईट वागलो। मैंने तुमसे बहुत बुरा बर्ताव किया। मला क्षमा करा, मुझे माफ करो। बच्चों, क्षमा करना यानी माफ करना। त्या दिवसापासून ते सर्वांशी प्रेमाने वागू लागले। उस दिन से वो यानी बाबा राव सबसे प्यार और मोहब्बत से रहने लगे। बच्चों, इस सबक को लिखने वाले लेखक का नाम है सुभाष चंद्र वैष्णव। ये था बच्चों हमारी मराठी सुगम भारती की किताब का सबक वाईटातून चांगले। इंशाअल्लाह हम जल्द मिलते हैं एक नए सबक के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज।